हेलो दोस्तों, आज 29 May 2021 के Current Affair को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उबलती झील यानी कि बॉइलिंग लेक किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी डोमिनिका। तो डोमिनिका ये कैरिबियन का एक आइलैंड कंट्री है। अच्छा, बॉइलिंग लेक ये वर्ल्ड का मतलब पूरी दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट हॉट स्प्रिंग है। तो फर्स्ट कौन सा है? तो वो फ्राइंग पैन लेक है जो न्यूजीलैंड में स्थित है, ठीक है। तो अच्छा, ये डोमिनिका चर्चा में क्यों है? क्योंकि डायमंड ट्रेडर जिनका नाम है मेहुल चौकसी, इसको डोमिनिका में अरेस्ट कर लिया गया है, तो इसलिए ये चर्चा में है। तो यहाँ पे कैरिबियन आइलैंड से तो आपको यहाँ पे डोमिनिका मिल जाएगा, ठीक है। इसकी कैपिटल है रोसो और करेंसी है ईस्ट कैरिबियन डॉलर। पहला क्वेश्चन है, गोल्डन वीज़ा प्राप्त करने वाले पहले भारतीय अभिनेता कौन बने? तो इसका आंसर ऑप्शन सी संजय दत्त। तो संजय दत्त हाल ही में यूएई से गोल्डन वीज़ा को प्राप्त किए हैं और गोल्डन वीज़ा इसमें पाँच साल या फिर दस साल के लिए लॉन्ग टर्म रेसिडेंसी ऑफर किया जाता है। अच्छा, इसके लिए कौन एलिजिबल है? तो इन्वेस्टर, एंटरप्रेन्योर्स, इंडिविजुअल्स, इंडिविजुअल्स में रिसर्चर्स, मेडिकल प्रोफेशनल और वैसे लोग जिसके पास टैलेंट हो तो वो गोल्डन वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किसने अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2021 प्राप्त किए? तो इसका answer option A C N R Rao. तो recently professor C N R Rao जो इंडियन केमिस्ट है, इनको इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। अच्छा, इनको ये अवार्ड रिन्यूएबल एनर्जी रिसर्च, जिसको हम एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड कहते हैं, तो इन कैटेगरी के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है और इनको ये अवार्ड हाइड्रोजन एनर्जी पर काम करने के लिए दिया गया है, ठीक है। अच्छा, इस अवार्ड को नोबेल प्राइज माना जाता है इन एनर्जी रिसर्च फील्ड, ठीक है। अच्छा, professor C N R Rao इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था 2013 में और पद्म विभूषण से 1985 में। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में बोडोलैंड विभाग यानी कि बोडोलैंड डिपार्टमेंट को बनाया है? तो इसका answer option C Assam government ने। तो बोडोलैंड डिपार्टमेंट के जरिए बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन यानी कि बीटीआर के अंदर आने वाले चार डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड मामलों को डील किया जाएगा, ठीक है। तो इससे पहले बोडोलैंड से रिलेटेड सारे मामले welfare of plain tribes and backward classes department के अंदर आते थे, ठीक है। अच्छा, बोडो ये लार्जेस्ट एथनिक कम्युनिटी है असम में, ठीक है। अच्छा, ये है असम का मैप, आपको यहाँ पे ये ब्रह्मपुत्रा रिवर मिल जाएगा। तो चार डिस्ट्रिक्ट है जो बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे है बक्सा, है ना, यहाँ पे चिरंग और ये है कोकराझर और यहाँ पे धुबरी। गुट निरपेक्ष आंदोलन यानी कि नॉन अलाइंड मूवमेंट देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक में किसने भाग लिए? तो इसका answer option A doctor Harshvardhan. तो रिसेंटली डॉक्टर हर्षवर्धन ने एन ए एम यानी कि नॉन अलाइंड मूवमेंट के हेल्थ मिनिस्टर के मीटिंग में पार्टिसिपेट किए हैं। अच्छा, ये नॉन अलाइंड मूवमेंट ये 120 डेवलपिंग कंट्रीज़ का ग्रुप है। अच्छा, ये कब बना था? तो 1961 में, जिनका हेडक्वार्टर है जकार्ता, कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया में। अच्छा, एन ए एम ये सेकंड लार्जेस्ट ग्रुप है, मतलब लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ है आफ्टर यूनाइटेड नेशंस। तो आपको कमेंट में बताना कि यूनाइटेड नेशंस में कितने मेंबर्स हैं अभी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सेहत ओपीडी पोर्टल को लॉन्च किए? तो इसका आंसर ऑप्शन बी राजनाथ सिंह। तो रिसेंटली राजनाथ सिंह जो प्रेजेंट टाइम डिफेंस मिनिस्टर है, उन्होंने सेहत ओपीडी पोर्टल को लॉन्च किए हैं। अच्छा, सेहत इसका फुल फॉर्म है service e health assistance and tele consultation. अच्छा, ये पोर्टल मतलब इस पोर्टल के जरिए आर्म फोर्स यानी कि सशस्त्र बल, वेटरन एंड उनके फैमिलीज़ को टेलीमेडिसिन प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन है, लूवर संग्रहालय यानी कि लूवर म्यूजियम के पहली महिला अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट कौन बने? तो इसका answer option A Laurence des Cars. तो लूवर म्यूजियम ये पेरिस में, पेरिस में स्थित है, पेरिस के साइन रिवर के किनारे स्थित है, ठीक है। और ये दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम है। अच्छा, यहाँ पे मोनालिसा पेंटिंग है जिनको बनाया था मोना लियोनार्डो दा विंची और ये एक इटालियन आर्टिस्ट थे। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा टोबैको स्मोकर किस देश में है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी चाइना। तो एक स्टडी जिसको पब्लिश किया है ग्लोबल बर्डन ऑफ डिजीज़ ने, और ये मतलब इस स्टडी को पब्लिश किया गया है the Lancet journal यानी कि पत्रिका में, ठीक है। तो इसमें सबसे ज़्यादा टोबैको सेवन करने वाला टॉप पे है चाइना, यहाँ 26.5 मिलियंस टोबैको स्मोकर्स हैं। इंडिया सेकेंड नंबर पे है जहाँ पे 19.8 मिलियन लोग टोबैको स्मोकर्स हैं। और थर्ड नंबर पे है इंडोनेशिया, यहाँ पे 9.9 मिलियन, ठीक है। तो 2019 में टोटल स्मोकर्स वर्ल्ड वाइड है 1.1 बिलियन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने ए सी सी आर पोर्टल को लॉन्च किए? तो इसका आंसर ऑप्शन बी किरण रिजिजू। तो इनको लॉन्च किए हैं किरण रिजिजू जो यूनियन मिनिस्टर फॉर आयुष है। अच्छा, ए सी सी आर पोर्टल इनका फुल फॉर्म है आयुष क्लिनिकल केस रिपोजिटरी, ठीक है। अच्छा, इस प्लेटफॉर्म के जरिए डॉक्टर्स और जनरल पब्लिक यानी कि आम आदमी को सपोर्ट किया जाएगा और इसका एम होगा, इस इस पोर्टल का एम होगा मतलब जो भी डॉक्टर के द्वारा क्लिनिकल आउटकम अचीव किए जाएंगे तो उससे रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने लक्ष्मी भंडार प्रोजेक्ट की घोषणा की है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी वेस्ट बंगाल ने। तो रिसेंटली वेस्ट बंगाल कैबिनेट ने तीन वेलफेयर प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट की है और इसमें से पहला है लक्ष्मी भंडार प्रोजेक्ट, दूसरा है स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड इनिशिएटिव और तीसरा है राशन होम डिलीवरी स्कीम। तो लक्ष्मी भंडार प्रोजेक्ट में इसमें पुअर फैमिलीज़ को पाँच सौ रुपया पर मंथ मिलेंगे और इसमें से एस सी एस टी को मतलब एक हज़ार मिलेंगे, यहाँ पे जीरो छूट गया है तो एक हज़ार होगा, ठीक है। तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड इनिशिएटिव ये दूसरा है, तो इसमें लो इंटरेस्ट पर स्टूडेंट को लोन दिया जाएगा अप टू टेन लाख रुपीज़, ठीक है। और ये लोन दिया जाएगा फॉर हायर स्टडी के लिए। और तीसरा है राशन होम डिलीवरी स्कीम।
अगला क्वेश्चन है, एनडी जेसी किस कंपनी के सीईओ बने? तो इसका आंसर ऑप्शन बी अमेजन, आप सबको पता होगा। तो रिसेंटली तो इससे रिलेटेड न्यूज़ है अमेजन से। तो अमेजन ने हाल ही में हॉलीवुड के एमजीएम स्टूडियो को खरीद लिया है और इसको खरीदा है 8.54 बिलियन डॉलर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने M H I M app को लॉन्च किए हैं? तो इसका आंसर ऑप्शन ए मणिपुर ने। तो रिसेंटली मणिपुर गवर्नमेंट ने M H I M app को लॉन्च किए हैं। अच्छा, एम एच I am का फुल फॉर्म है मणिपुर होम आइसोलेशन मैनेजमेंट और ये ऐप को लॉन्च किया गया है for isolated COVID nineteen patient के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बशर अल असद किस देश के राष्ट्रपति बने? तो इसका आंसर ऑप्शन ए सीरिया। तो रिसेंटली बशर अल असद सीरिया के चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं। तो सीरिया आपको मैप में यहाँ पे मिल जाएगा और इसकी कैपिटल है दमेस्कस और ये टच करता है मेडिटेरेनियन सी को, ठीक है। अच्छा, सीरिया के पड़ोसी देश है Turkey, Iraq, Jordan, Lebanon and Israel. अगला क्वेश्चन है, सेवन लेसन फ्रॉम एवरेस्ट पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी आदित्य गुप्ता। अगला क्वेश्चन है, आई बी एफ का नया नाम क्या होगा? तो इसका answer option A I B D F. तो I B F, I B F यानी कि इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन, जिसको मतलब फाउंड किया गया था 1999 में, और इसका न्यू नेम होगा आई बी डी एफ यानी कि Indian broadcasting and digital foundation. ये प्रीवियस डे का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप कमेंट में जरूर दीजिएगा। तो क्वेश्चन है, Olympian Balbir Singh senior international hockey stadium किस राज्य में स्थित है? Olympian Balbir Singh senior international hockey stadium is situated in which state? तो आपका ऑप्शन है पंजाब, गुजरात, ओडिशा एंड सिक्किम।